पुरानी माननेता उस गाओं की रही है और मैं समझता हूं कि जो भी पुरानी माननेता होती है परंपराइं होती है उनका बड़ा आर्थ होता है और बड़ी ताकत भी होती है तो लालुकुरा गाओं में बहुत पुराने समय में एक छोटी कन्या को समर्पित किया था यमना मैया को और इस कारण से कि यमना मैया जो है वो अपना एक आशिरवाद बना के रखे तो लगातार वहां पर हर वर्ष हवन हुआ करता था और एक संत वहां पर होते थे वो जब तक वो थे तब तक हर वर्ष वो इसको किया करवाया करते थे पूरे गाओं का उसमें सहयोग हुआ करता था पर पिछले कुछ वर्षों से वो हवन होना रुख गया था तो सभी ग्रामवासियों ने कल जब संकट बढ़ा तो सभी ने मिलकर ये तै कि हमें दुबारा उस हव लाओं को करना चाहिए तो उसके लिए जो वो करिया को समर्फित किया था चotion देखकराँ से उस समय में नदी ज़inka दिया था और जैसी तोकरे के अंदर उसको चड़ाया था तो यमना मुया ने वापस उसको बाहर फैंक दिया था इससे पहले कि लोग अंदर जाके बचाते तो यमना मुया ने लहर ने उसको वापस फैंक दिया था तो उनको भी गुलाया गया जहां पर वो रहती है तो गाहों ने पूरे गाहों उन्होंने चार साल के एक ब्राह्मन की पंडित की लड़िकी को जमना को समर्पित कर दिया था तो उसी को मानता को प्रमप्रा को चलाते आ रहे हैं आज उन्होंने उसी लड़िकी को बुलाया हुआ था और हवनपुजा यग हिया और माता यमना शिपराथना की कि गाओं में संकट आया हुआ है इस संकट को आपू हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद